नमस्कार दोस्तों, एक ऐसा स्कैम जो हर टू व्हीलर या फोर व्हीलर्स वाले के साथ होता है। जब भी आप पेट्रोल पंप पर फ्यूल फिल कराने जाते हैं तो किस तरीके से पेट्रोल पंप वाले आपके साथ चीटिंग करते हैं और पेट्रोल की वहां पर चोरी की जाती है और सीधे सीधे आपको चपत लगाई जाती है। और पेट्रोल पंप पर होने वाले इस फ्रॉड से शायद ही कोई बचा हो। तो आज आपको हम बताएंगे यहाँ पर किस तरीके से आप इस फ्रॉड का शिकार होने से बच सकते हैं और अपनी मेहनत के पैसे को बचा सकते हैं। वैसे भी शायद ही कोई ऐसा पेट्रोल पंप होगा जहां पर कि चोरी ना की जाती हो या ऐसा कोई इंसान होगा जिसके साथ इस तरह के फ्रॉड ना हुए हों। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ और उस फ्रॉड को आप पकड़ भी पाए हैं तो कमेंट्स में डिटेल्स में अवश्य लिखिए। वैसे भी भारत में लाखों पेट्रोल पंप हैं जहां पर कि लगभग साठ करोड़ से ज़्यादा पेट्रोल कंज्यूम होता है। वैसे भी अगर पाँच दस बीस एम एल की चोरी हो तो उसका कोई सबको पता नहीं पड़ता है और गाड़ी के माइलेज पर भी कोई ज़्यादा बड़ा असर नहीं पड़ता है और इसे आप गाड़ी के फ्यूल मीटर से भी नहीं देख सकते हैं। और चोरी करने के बेशक कुछ ऐसे तरीके हैं जिन्हें आप आसानी से समझ सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर तरीके अब इतने एडवांस हो चुके हैं जिन्हें बहुत आसानी से समझ पाना या भांप पाना आसान नहीं है। और इसमें सबसे आम तरीका है जब भी आप जल्दबाजी में होते हैं और आपका मीटर की रीडिंग पर ध्यान नहीं होता है और पेट्रोल वाले वहां से मीटर स्टार्ट कर देते हैं, यानी कि जहां से रीडिंग होती है उससे आगे स्टार्ट कर देते हैं और आपसे पैसे ले लेते हैं। आप ज़्यादा वहां पर ध्यान नहीं करते हैं अपनी जल्दबाजी के कारण या पेट्रोल पंप पर ज़्यादा रश होने के कारण। और दूसरा तरीका है, आपने अगर हज़ार रुपये का पेट्रोल भराया और वहाँ पर वो बंदा दो सौ पर या तीन सौ पर आकर उसे रोक देता है और आप अगर उससे कहते हैं कि भाई आपने यहाँ पर कम पेट्रोल क्यों भरा है, तो वो ऐसा बिहेव करता है जैसे कि उसने सुना नहीं है और फिर वो आगे वहीं से पेट्रोल भरना स्टार्ट कर देता है। इसको अगर आप गहराई से समझेंगे तो आपको वहाँ पर कितना नुकसान होता है, यानी तीन सौ से आगे भरना शुरू कर देता है और आपको कितना चूना लग जाता है आप खुद यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं। यानी इस कंडीशन में अगर काफ़ी भीड़ भाड़ है और आप गहराई से ध्यान नहीं करते हैं और उसने फर्ज कीजिए हज़ार में से दो सौ या तीन सौ का पेट्रोल फिल कर दिया और आप बोलते हैं और वो बिहेव करता है जैसा उसने सुना नहीं है, तो बाकी पेट्रोल की रीडिंग वहीं से वो स्टार्ट कर देगा, यानी कि आपके वहां पर आठ सौ होने पर या सात सौ होने पर रीडिंग को रोक देगा। तो इस तरीके से आपको दो सौ या तीन सौ रुपये का सरेआम चूना लग जाएगा, तो ये ध्यान रखना चाहिए। और इसके अलावा अमूमन लोग जहाँ पर कि राउंड फिगर में जैसे कि hundred, hundred fifty, two hundred या फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड इस तरह के अमाउंट में पेट्रोल फुल कराते हैं, तो वहाँ पर कुछ इस तरह की सेटिंग की होती है कि अगर आप फाइव हंड्रेड का पेट्रोल डलवाएंगे तो उसमें चार सौ सत्तर का या चार सौ पचास का ही आएगा, अगर आप हज़ार का डलवाएंगे तो नौ सौ का ही आएगा। इस तरह का कुछ ऐसा सिस्टम होता है जिसको आपको ध्यान रखना चाहिए। कभी भी राउंड फिगर में आपको पेट्रोल फिल नहीं कराना चाहिए, चाहे वो डीजल हो या फिर पेट्रोल, कोई सा भी फ्यूल हो।
क्योंकि इसमें आप बेशक मशीन को कितने ही ध्यान से देखते रहें, मशीन पर आपको डिजिट सही दिखने वाली है, यानी आपने पाँच सौ का भरवाया है तो पाँच सौ ही दिखेगा, लेकिन वहाँ पर बैक डोर से आपकी जेब कट चुकी होगी। तो हमेशा आप वहाँ पर राउंड फिगर में पेट्रोल कभी ना फिल कराएं। आप जैसे कि आपको डेढ़ सौ का लेना है तो एक सौ पचपन का या एक सौ पैंतालीस का कराएं, दो सौ का लेना है तो एक सौ नब्बे का या दो सौ दस का कराएँ, दो सौ पंद्रह का कराएँ। ये डिफरेंस आपको हर बार चेंज करते रहना चाहिए। इसके अलावा चेकिंग में एक चिप का सिस्टम भी पकड़ा गया था, जिसमें कि पेट्रोल पंप पर मशीनों में ऐसी चिप फिट की जाती थी जिससे कि ऑटोमेटिक वहां पर रिमोट के द्वारा सेटिंग की जाती थी, जिसमें कि एक लीटर में साढ़े नौ सौ या नौ सौ सत्तर इस तरह की सेटिंग कर दी जाती थी और रिमोट के द्वारा उसे डीएक्टिवेट भी कर दिया जाता था। अगर कोई ऐसी कंडीशंस हो, यानी कि जिसमें कि कोई चाहे तो उसे चेक करना चाहे कि इससे पूरा फ्यूल मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए वहाँ पर इस तरह बेवकूफ़ बनाया जाता था। और इसके बाद है सबसे बड़ा स्कैम जो होता है फोर व्हीलर्स वालों के साथ में। यहाँ पर आप अपनी ड्राइवर सीट पर बैठे हुए ज़्यादा से ज़्यादा देख लेते हैं जीरो को, और बेशक आप काफ़ी वहाँ पर स्मार्ट हैं, कोई आपसे बात कर कर अगर ध्यान भटकाना चाह रहा है आप अपना ध्यान भी नहीं भटकाते हैं और वहाँ पर आप ध्यान रखते हैं बावजूद इसके। और बेशक आप कितने ही अलर्ट हों, लेकिन जो बंदा आपकी गाड़ी में फ्यूल फिल कर रहा होता है वो काफ़ी स्मार्टनेस से जब आपकी गाड़ी में तेल डालता है तो वहाँ पर उसे पेट्रोल के पाइप को ऑन ऑफ कर रहा होता है, यानी लॉक नहीं लगाता है। तो आपको हमेशा गाड़ी से बाहर उतर जाना चाहिए और उसमें आप वहाँ पर सबसे पहले पहले ध्यान रखिए कि उसे एक ही बार में लॉक कर दिया जाए, जिससे कि कंटिन्यू वहाँ पर पेट्रोल यानी आपका जो भी फ्यूल है, चाहे वो डीजल है, कंटिन्यू आता रहे, उसे बार बार वो ऑन ऑफ ना कर पाएँ। इसका आपको विशेष ध्यान रखना होता है। तो गाड़ी से उतरिए दोस्तों, अगर आप अपने हार्ड एंड मनी यानी मेहनत से कमाए हुए पैसे को बचाना चाहते हैं। तो आमतौर पर इन तरीकों से चोरी की जाती है फ्यूल की। इसके अलावा भी काफ़ी तरीके हो सकते हैं, पॉसिबल है उनमें से जिन्हें आपने भी फील किया हो, और अगर आप जानते हैं उन्हें तो सबकी जानकारी के लिए और सबके बेनिफिट के लिए कमेंट्स में अवश्य लिखिए। और अब मेन पॉइंट आता है कि आखिर इस चोरी से खुद को कैसे बचाया जाए। तो यहाँ पर ध्यान रखिए, पेट्रोल पंप वाले भी ये हरकतें उन्हीं के साथ करते हैं जो वहाँ पर ध्यान नहीं देते हैं, यानी अटेंशन नहीं रखते हैं, और उनका ध्यान कहीं ना कहीं भटका होता है या फिर वो अपनी बातों में लगा लेते हैं जहाँ से आपका ध्यान भटक जाता है। तो आपको वहाँ पर अलर्ट रहना होता है। कुछ टाइम दीजिए, दो चार पाँच मिनट जो भी वहाँ पर लगते हैं, तो आपका ध्यान केवल वहाँ पर फ्यूल फिल कराने पर होना चाहिए। और अगर आपका ध्यान वहाँ पर विशेष रूप से होता है तो आपके साथ इस तरह की घटनाएं नहीं होंगी। तो ऐसा ना हो कि जब भी आप अपनी गाड़ी में फ्यूल फिल करा रहे हो तो गाड़ी में बैठे हो, मोबाइल पर आपका ध्यान लगा हो या इधर उधर बातों में आपका ध्यान लगा हो। तो जब भी आप पेट्रोल पंप पर जाएं फ्यूल फिल कराने तो आपका ध्यान हमेशा रीडिंग पर होना चाहिए। बेशक आपने जीरो को देख लिया है, लेकिन बावजूद भी आपको ध्यान वहीं पर हमेशा बनाए रखना है। इसके अलावा आप ध्यान रखिए, जब भी आपकी गाड़ी में या फिर टू व्हीलर में पेट्रोल फ्यूल फिल करते हैं और वहाँ पर अगर किसी वजह से उसे स्टॉप कर देते हैं तो कभी भी वहाँ से उसे वापस ना कराएं। वहाँ की रीडिंग आप बेशक नोट कर लीजिए, वापस उसे जीरो से ही चालू कराना है, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो जो पेट्रोल वहाँ पर उसने स्टॉप करके रोक दिया है वापस चला जाता है फ्यूल के टैंक में और आपको सीधा सीधा आपकी आंखों के सामने ही चूना लग जाता है। और इसके अलावा पेट्रोल डीजल जो भी आप फ्यूल लेते हैं कभी भी राउंड फिगर में तो आपको भूल कर भी नहीं भरवाना है। और ख़ास तौर से आप अपने फोर व्हीलर यानी गाड़ी आदि में पेट्रोल या डीजल भरा रहे हैं तो आपको अपनी गाड़ी से उतर जाना है और उतर कर वहाँ पर ध्यान रखना है, तो वहाँ पर कम संभावना है कि आपके साथ वहाँ चीटिंग हो पाएगी। बाकी आपको ध्यान तो रखना ही है, जैसे कि वहाँ पर जो फ्यूल फिल करते हैं आपकी गाड़ी के टैंक में तो उसको बार बार ऑन ऑफ ना करें। एक बार अगर वो ऑन कर देते हैं और अगर ऑफ कर देते हैं किसी वजह से तो आपको वहाँ जीरो से ही दोबारा स्टार्ट करा लेना है। और इसके अलावा भी ऐसे बहुत से तरीके हो सकते हैं, पॉसिबल है जिन्हें कभी आपने फेस किया हो, और अगर कभी आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है तो आप उसे अवश्य कमेंट्स में लिखिए सभी लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए। और दोस्तों, अगर आप भी ऑटोमोबाइल वर्ल्ड्स की हर इन्फॉर्मेशन से अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब करके रखें, साथ ही शेयर भी करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में। और अगर आप यूज़ कर रहे हैं किसी ब्रांड की गाड़ी और उसके बारे में अपने ओपिनियन, अपने एक्सपीरियंस चैनल पर आकर सभी सब्सक्राइबर के बेनिफिट के लिए सभी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको चैनल पर इनवाइट किया जाएगा। इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हमें हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। और अगर आप ईयर एंड पर किसी न्यू कार को परचेज करने का प्लान बना रहे हैं तो आपके लिए ईयर एंड के बेस्ट ऑफर्स कंटिन्यू चैनल पर शेयर किए जा रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस करने के बाद बेल का आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और अगर आप अपने द्वारा पसंद की गई गाड़ियों के बारे में अन्य बेस्ट सेम प्राइस सेगमेंट में ऑप्शंस को जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमें यूट्यूब कमेंट्स बॉक्स में भी लिख सकते हैं। और इसके लिए आप हमें कमेंट्स बॉक्स में अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके नियरेस्ट डीलरशिप पर चल रहे बेस्ट डिस्काउंट्स या ईयर एंड ऑफर्स के बारे में आपको डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन शेयर की जा सके। इसके अलावा आप अपनी सभी इंपॉर्टेंट क्वेरी के सोल्यूशन के लिए हमारे यूट्यूब लाइव या फिर इंस्टाग्राम लाइव पर भी डेली शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम की I D भी आपके लिए डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी गई है। नमस्कार दोस्तों।